हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का A&A अन्बोक्सर में मैं A&A के सेकेंड मेंबर हूँ तो गाइस, कैप्शन पढ़के आपको पता तो लगी गया होगा कि आज किस चीज का अन्बोक्सिंग होने वाला है तो चलिए आईए गाइस, देखते हैं क्या सीन अन्बोक्सिंग करते हैं तो गाइस, यह रहा Redmi Note 9 जिसकी आज मैं अन्बोक्सिंग करने वाला हूँ तो आप फोन के दोनों तरफ Redmi Note 9 सकते हैं और फोन के पीछे कुछ फोन की की फीचर्स दिये हुए हैं मैं आपको बता देता हूँ जैसे इस फोन के साथ आपको मिल जाता है 48MP AI-Code Camera साथी साथ आपको 13MP InDisplay Selfie Camera मिल जाता है इस फोन में आपको Helio G85 का Processor मिल जाता है साथी साथ आपको Dot Display मिल जाता है वो भी 6.53 Full HD Plus का और इस फोन के अंदर आपको 5020MH की बैटरी मिल जाती है जब मैंने ये प्रोड़क्त मंगाया है 4GB X 28GB Variant में Aqua Green Color में तो चलिया ये गाइस फोन को ओपन करते हैं जैसे ही मैंने लिट को हटाया आप देख सकते हैं यहां पर एक छोटा से Section आ गया तो इस Section के अंदर आपको यह सीम Ejected Tool मिल जाता है साथी साथ अंदर आपको यह कुछ यूजर गाइड है और आपको यह एक Cover मिल जाता है जो की एक TPU Case है Quality कुछ खास तो नहीं है पर चल जाएगा और अंदर आपको मिल जाता है Redmi Note 9 Pro का यह खुबसूरत सा Aqua Green Color में Mobile Phone फोन को मैं बाद में Unbox करूँगा इसे में Side रख देता हूं तो अंदर आपको मिल जाता है यह एक 22.5 Watt का Fast Charger साथी साथ आपको यह एक USB A to USB C USB Cable मिल जाता है जिसकी Length और Quality तो काफी अच्छी है तो गाइज आप फोन को बाहर निकालते हैं तो फर्स लुक में तो यह काफी अच्छा लग रहा है Aqua Green Color का है तो चलिए फोन को कर लेते हैं आपको फोन के बारे में और कुछ डिटेल्स दे देता हूं साइड में आपको मिल जाता है एक SIM Card Slot चलिए इसे चेक कर लेते हैं यहां पर आप दो SIM Card और एक Memory Card रख सकते हैं जो कि काफी अच्छी बात है फोन के नीचे आपको मिल जाता है एक 3.5mm का Audio Jack साथी साथ यहां पर एक माइक मिल जाता है और आपको यहां पर Type-C का USB Port मिल जाता है और यहां पर Speakers फोन के साइड में देखेंगे तो यहां पर आपको Power Lock Unlock Button मिल जाता है और यहां पर Volume Up and Down का Button मिल जाता है और उपर की तरफ यहां पर आपको Noise Cancellation का माइक मिलता है और यहां साइड में IR Blaster मिलता है जिसे कि आप अपने तीवी को कंट्रोल कर सकते हैं और यहां पर फोन के पीछे यहां पर चार कैमरा दिया हुआ है एट मेगा पिक्सल प्लस 48 मेगा पिक्सल प्लस 2 मेगा पिक्सल का यह आपको यहां पर फिंगर्प्रिंट मिल जाता है तो गाइस यही है वह फोन रेड्मी नोट 9 तो चलिए गाइस इसके चेक करते हैं क्या-क्या फीचर्स है फोन के अंदर तो फोन की कलर्स तो काइस बहुत अच्छा है सेटिंग्स में मैं आपको जाकर दिखा देता हूं अब आउट फोन यह आता है मियू आई वर्जन 11 पर जो की सबसे लेटेस्ट है बाइस एमाई और गाइस यह एंड्रोइड वर्जन 10 है जो की सबसे लेटेस्ट है बाइंड्रोइड गाइस इसका साउंड कॉलिटी भी बहुत ही अच्छा है और गाइस कलर्स तो काफी अच्छा लग रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं और बहुत ही अच्छा लुक है और और क्या कहूं गाइस यह फोन बहुत ही अच्छा है जो की नॉर्मल यूजर्स है उनके लिए फोन तो बेस्ट है तो गाइस इसके प्राइस के बारे में मैं आपको बता दूँ जो की इसका बेस्ट प्राइस CSK छा जीवी 64 GB जिसका प्राइस है 11,999 रुपये और इसका दूसरा वेरिएंट जो की 4 जीवी 128 जीवी ए उसका प्राइस है 13,99 रुपए और इसका सबसे अपमوس्ट वेरिएंट जो है 6GB, 128GB, उसका प्राइस है 14,999 रूपर, तो गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो को जाके लाइक कीजे, और अगर आप चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे, और हाँ गाइस, पहली बार इस चैनल पे एक मोबाइल फोन का अन्बॉक्स हुआ है, तो गाइस, कमेंट करके जरूर बताइएगा, कि आपको वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा, तो इस चैनल पे और भी नए मोबाइल के अन्बॉक्सिंग आएंगे, तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए, जय हैंगे,